Hello everyone, welcome back to my channel School Diaries. तो चलिए आज हम करेंगे हमारा अगला पाठ जो कि है बड़ी ऊ की मात्रा वाले शब्दों का पाठ, ठीक है। सो वो है, उस पाठ का नाम है कालू चाटवाला। सो आज हम करेंगे पाठ 11, पाठ 11, कालू चाटवाला। सो देखिए ये है हमारा पाठ। इस पाठ में हम पढ़ने वाले हैं बड़ी ऊ की मात्रा वाले शब्द, ठीक है। सो मैंने अपनी छोटी ऊ की मात्रा वाले शब्दों के वीडियो में मैंने आपको बताया था उस पाठ में कि हम बड़ी ऊ और छोटी ऊ की मात्रा कैसे डालते हैं। आप वो वीडियो जाकर ज़रूर देखिए, उसमें भी मैंने आपको यही बताया था। जैसे ये है हमारी छोटी ऊ की, ये है हमारा छोटा ऊ और ये है बड़ी ऊ, है ना, कि बड़ी ऊ के पीछे एक पूंछ होती है, है ना। सो अभी ये हमारा अक्षर है, अगर हमें इसमें छोटी ऊ की मात्रा डालनी है सो हमें वो मात्रा इस तरीके से डालनी है, यानी वो जाएगा हमारी लेफ्ट की ओर, इस तरफ, ठीक है। जब हम छोटी ऊ की मात्रा डालती है सो एक गोला बनाएंगे और एक पूंछ बनाएंगे जो कि जाएगी हमारे लेफ्ट साइड, इस तरफ हमारी वो पूंछ जाएगी, ठीक है। और जब हम बड़ी ऊ की मात्रा डालते हैं इसी शब्द में तो वो इस तरफ, सो हम करेंगे उसको ऐसे। सो बड़ी ऊ की मात्रा के लिए एक गोला बनाए, एक गोला बनाएंगे और वो पूंछ जाएगी हमारे इस तरफ, ठीक है, यानी राइट साइड की ओर। सो यही बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। छोटी ऊ की मात्रा इस साइड में लगती है इस तरीके से, ओके, और बड़ी ऊ की मात्रा जो है इस तरफ को जाती है, जो कि हमारे राइट साइड की ओर जाती है। सो आज हम पढ़ने वाले हैं बड़ी ऊ की मात्रा वाले शब्दों को, ठीक है, हमारे इस पार्ट में। तो चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए इस पार्ट में हम बहुत सारे शब्द पढ़ेंगे जिसमें हमें बड़ी ऊ की मात्रा डालनी है। सो कैसे, ये देखिए स में देखो यहाँ पर बड़ी ऊ की मात्रा डली है ना, क्योंकि वो इस तरीके से लंबा खींच रही है, ऐसे मुड़ नहीं जा रही है छोटी ऊ की तरह, है ना, ये लंबी सी जा रही है ऊ की मात्रा। तो ये स बन गया सू, सू रज, सूरज। और ये क्या है, चूहा, च बन गया चू, चूहा। जूता, उद, ऊद, बिलाव, ऊ यहाँ पर जो है ऊ डायरेक्टली लिखा हुआ है, ऊद बिलाव। ये एक एनिमल है, ठीक है, इसका इंग्लिश नेम है बीवर, ठीक है, जिसे हम बीवर बोलते हैं, ठीक है। सो वो उद बिलाव है। देन फ बन गया फू, फूल, ठीक है। सो ये सारे वर्ड जो हैं बड़ी ऊ की मात्रा से बने हुए हैं। आगे भी यही है, आपको इसको बोल बोल कर पढ़कर उसकी प्रैक्टिस करनी है। चलिए पढ़ते हैं। धूप, दूध, मूली, मूली, भूख, पूजा, आलू आलू, भालू, बूढ़ा, झूला, चूड़ी, तराजू, चूरन, खुशबू। यहाँ पे देखिए दोनों मात्रा का प्रयोग है, छोटी ऊ की मात्रा लगी है इस तरफ तो ये खू हो गया, ये खू नहीं होगा, खू, श, बू, खुशबू, ना खून, नाखून, अमरूद। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, र की जो मात्रा है, र में जब हम छोटी ऊ की मात्रा डालते हैं तो वो उसके पीछे लगती है, यहाँ पे नीचे नहीं लगती जैसे बाकी शब्दों में हम लिखते हैं, है ना। क्यों नहीं लगती नीचे? क्योंकि ऑलरेडी जो है र में एक इस तरीके से है, है ना, ऑलरेडी र, र अक्षर हम इस तरीके से लिखते हैं। अगर इसके ऊपर एक और ऐसे लिख देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना, ऐसे लगेगा दो दो पूंछ आ गई है, है ना। तो इसलिए हम र को जो है उसके पीछे डालते हैं मात्रा। सो अमरूद, अमरूद, फूलदान, खरबूजा, खरबूजा, तरबूज, तरबूज। यहाँ पे हम ज नहीं पढ़ेंगे, इसको ज पढ़ेंगे। जो इंग्लिश का लेटर होता है ना जेड, जी जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो हम जब ज की, जब ज से जहाज के नीचे एक बिंदी पड़ जाती है तब हम उसको ये वाली साउंड देंगे ज, ठीक है। हम इसे खरबूजा नहीं बोलेंगे, खरबूजा और तरबूज ज करके पढ़ेंगे, ठीक है। कबूतर, शहतूत। सो इस तरीके से आपको ये पढ़ना है, रीडिंग की प्रैक्टिस है ये। देन आगे क्या है, लिखना है। कैसे, ज में ओ की मात्रा, इन डॉट्स वाले लेटर्स के ऊपर आपको लिखने हैं और ये वर्ड्स को भी लिखना है। जूता, चूहा, खुशबू, फूल, और ये देखिए र अगेन यहाँ पर है बड़ी ऊ की मात्रा के साथ, रूमाल यानी हैंकी, ठीक है। सो यही है, इतने वर्ड्स दिए हैं, आप इसको लिखिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए कि बड़ी ऊ की मात्रा वाले शब्द कैसे लिखे जाते हैं। तो चलेंगे अब पाठ की ओर, कालू चाटवाला। तो देखिए ये है हमारा पाठ जिसका नाम है कालू चाटवाला। सो इस पाठ में भी आपको बहुत सारे अक्षर दिखाई देंगे, वर्ड्स शब्द दिखाई देंगे जिसमें हम बड़ी ऊ की मात्रा डालेंगे, ठीक है। सो कालू चाटवाला, चाट वाला कौन होता है? जो चाट बनाता है, है ना। जैसे आपने देखा होगा जो स्ट्री-, एक स्ट्रीट फूड होता है चाट, ठीक है, जो लोग रोड पर सड़क पर बेचते हैं, चाट बनाते हैं, है ना। तो वो, अ, तो उसी के ऊपर ये एक छोटा सा पार्ट है कालू चाटवाला। तो चलिए इसकी रीडिंग करते हैं।
एक था भालू। भालू क्या होता है? बैर, है ना? जो बैर है, ये आप देख सकते हैं पिक्चर में, है ना? सो नाम था कालू, यानी कालू। उस भालू का नाम था कालू। एक था भालू, नाम था कालू। इस जो भालू है, इस बैर का नाम था कालू। कालू की थी एक दुकान। कालू जो है एक बैर है और उसकी एक दुकान थी, ठीक है। आप देख सकते हैं चित्र में कि ये एक दुकान में कुछ बेच रहा है। क्या बेच रहा है? दुकान का नाम था कालू चाटवाला। दुकान का नाम क्या है? देखिए इसने यहाँ पर बोर्ड लगा रखा है कि मेरी दुकान का नाम क्या है? कालू चाटवाला, क्योंकि ये कालू की दुकान है, है ना। और वो क्या बेचता है? चाट बनाकर बेचता है, जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को काट कर उनमें कुछ मसाले डालकर बनाए जाते हैं, ठीक है। तो उसको हम चाट बोलते हैं। सो कालू की दुकान का नाम क्या था? कालू चाटवाला। कुर्ता और जूता पहनकर कालू दुकान पर जाता। सो कालू दुकान पर कैसे जाता था? कुर्ता पहनता था और उसके साथ जूते भी पहनता था। आपको दिख रहा है ना पिक्चर में कि ये देखो कालू ने कुर्ता पहन रखा है और जूते भी पहन रखे हैं। वह फल काट कर चाट बनाता। वह जो है फल काट कर, फ्रूट्स काट कर उनकी चाट बनाता था, ठीक है। जैसे फ्रूट्स को ऐसे काटते हैं और उसमें मसाले डालकर उसकी चटपटी, खट्टी, मीठी, तीखी कैसी भी चाट बनाते हैं। फिर क्या हुआ? सो, एक दिन जो है मयूरी गिलहरी, गिलहरी मतलब स्क्विरल, ठीक है। तो स्क्विरल का नाम था मयूरी, उस गिलहरी का नाम मयूरी था। वो क्या कर रही थी? स्विंग कर रही थी, झूला झूल रही थी। जिससे आप झूला झूलते हो ना पार्क में, उसी तरीके से मयूरी गिलहरी भी जो है झूला झूल रही थी। तभी क्या हुआ? सरजू चूहा और नूपुर चूहिया, मतलब एक चूहा था जिसका नाम सरजू था, सरजू चूहा, और एक चूहिया थी उसका नाम था नूपुर चूहिया। वो दोनों दुकान पर गए। कौन सी दुकान पर? कालू की दुकान पर, ठीक है। तो सरजू चूहा और नूपुर चूहिया कालू की दुकान पर गए। तब क्या हुआ? मयूरी गिलहरी जो झूला झूल रही थी, मयूरी भी साथ साथ चल पड़ी। मयूरी भी कहाँ चल पड़ी? इन चूहा और चूहिए के साथ जो है कालू की दुकान पर चल पड़ी। देखते हैं आगे क्या हुआ। तो जो है वो तीनों देखिए इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये है मयूरी गिलहरी और ये चूहा चूहिया, ठीक है। तो ये दोनों जो है ये तीनों मिलकर कालू की दुकान पर गए और वहां जाकर क्या बोला उन्होंने?
कालू भाई आलू, कचालू और अमरूद की चाट बनाओ। तो उन्होंने दुकान पर जाकर बोला, आलू की, पोटैटो की, कचालू जो स्वीट पोटैटो होता है वो, और अमरूद हमारा जो गुआवा फ्रूट होता है, ठीक है। तो इन तीनों को मिलाकर एक चाट बनाओ। चाट बनाओ मतलब इन तीनों को काट कर इसमें कुछ मसाले डालकर इनकी चाट बनाओ, ठीक है। तो इन तीनों ने इनको, कालू को वो चाट बनाने के लिए कहा। ज़रा बढ़िया चाट बनाना, मतलब बढ़िया मतलब बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी, ठीक है। सो बहुत बढ़िया, बहुत टेस्टी चाट बनाना। तरबूज और खरबूजा भी डालना। सो तरबूज क्या होता है आपको पता है ना, वाटरमेलन, तो उसको हम तरबूज बोलते हैं। और खरबूजा जो वाटरमेलन के जैसे ही ऑरेंज कलर का छोटा सा होता है, जिसको हम मस्क मेलन बोलते हैं, ठीक है। सो तरबूज और खरबूजा भी जो है इस चाट में डालना। सो किस किस चीज़ की चाट बन जाएगी अब? आलू, कचालू, अमरूद, तरबूज और खरबूजा, ये पांच चीज़ें जो है चाट में डलेंगी अब, ठीक है। कालू बनाएगा इनके लिए। तो कालू क्या बोल रहा है? ज़रूर ज़रूर, हाँ हाँ मैं पक्का चाट बनाऊंगा। सो कालू भी जो है तैयार हो गया चाट बनाने के लिए और उसने जो है चाट बनाई और फिर चाट इनको दी। इन्होंने चाट खाई और उन्होंने बोला, वाह कालू भाई, यानी वाह कालू भाई, चाट बड़ी चटपटी थी। चाट जो तुमने बनाई थी बड़ी चटपटी थी। चटपटी मतलब क्या होता है? जैसे कि कुछ खट्टी, कुछ मीठी, कुछ तीखी, ठीक है। तो सारे टेस्ट जब एक साथ आ जाते हैं तब हम उसको बोलते हैं कि चटपटी थी, ठीक है, खट्टी भी, और खाकर मज़ा आ गया। देखिए यहाँ पर भी हम मज़ा आ गया नहीं पढ़ेंगे, इसको जा नहीं पढ़ेंगे। जा के नीचे देखिए छोटी सी बिंदी आपको दिख रही है, तो जा बन जाएगा ज, ठीक है। सो हम मज़ा आ गया बोलेंगे, ना कि मज़ा आ गया, ठीक है। सो ये ज बन गया। सो खाकर मज़ा आ गया, यानी खाकर उनको बहुत मज़ा आ गया, बहुत टेस्टी लगा। कालू ने इतनी बढ़िया चाट जो है बना रखी थी। सो, इतना ही है पाठ में, खत्म हो गया है पाठ, ठीक है। आप भी इसको पढ़िए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए रीडिंग की। तो अब हम चलते हैं पाठ के अभ्यास की ओर। यहाँ पे देखिए कुछ प्रश्नोत्तर हैं, हमें जो है सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाना है, ठीक है। सो भालू का क्या नाम था? हम सबको पता है ना, भालू का नाम क्या था? कालू। सो यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए हैं, दो आंसर दिए हैं, कालू बालू। सो हमें जो है कालू पे टिक मारना है, क्योंकि कालू था नाम, भालू का नाम। भालू की किस चीज़ की दुकान थी? सो, भालू की किस चीज़ की दुकान थी? चाट की दुकान थी, है ना। कालू चाटवाला, उसकी दुकान का नाम था कालू चाटवाला। सो कालू की जो है का, आ, कालू की जो है चाट की दुकान थी। तो यहाँ पे क्या दिया है? मिठाई की, चाट की। तो हम चाट की पर टिक लगाएंगे। कालू ने कैसी चाट बनाई? उसने तो सब कुछ मिलाकर बड़ी खट्टी मीठी चटपटी चाट बनाई थी। तो हम चटपटी पे यहाँ पे निशान लगाएंगे, मीठी पे नहीं निशान लगाएंगे, ठीक है। देखते हैं आगे। तो प्रश्नोत्तर पाठ के खत्म खत्म हो गए हैं, पर आप जो है और भी प्रश्नोत्तर उससे बना सकते हैं, जैसे कि कालू की दुकान पर कौन-कौन आया था, है ना। तो आप बता सकते हैं कि चूहिया आई थी, चूहा आया था, है ना, और उनके नाम क्या थे, है ना। जैसे हमने पढ़ा था मयूरी गिलहरी, नुपुर चूहिया और सरजू चूहा, तो ये सब उसकी दुकान में आए थे। ऐसे कई प्रश्न जो है पाठ से बनाकर जो है पाठ को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो टेक्स्ट बुक में बस इतने ही क्वेश्चंस दिए हैं, आगे जो है सिर्फ पढ़ने के लिए है, समझो और पढ़ो। ल लू, ल में लू की मात्रा यानी बड़ी ऊ की मात्रा, और उससे जो है कुछ शब्द बना रखे हैं, भालू, आलू, कचालू। उसी तरीके से ज में बड़ी ऊ की मात्रा, जूता, खजूर, तराजू। और फिर ब में बू, तरबूज, खरबूजा, बूढ़ा। और र में रू, देखिए र में मात्रा र के अक्षर के पीछे लगती है, ठीक है। ज़रूर, अमरूद, रूमाल, ठीक है। सो इस तरीके से जो है आपको छोटी बड़ी ऊ की मात्रा वाले शब्दों को लिखकर उसको पढ़ना है। बोल बोल कर पढ़ो, यहाँ पर भी वही है, देखिए सेम अक्षर हैं दोनों, पर यहाँ पर छोटी ऊ की मात्रा लगी है और यहाँ पर बड़ी ऊ की मात्रा, पर दोनों जो अक्षर हैं उनमें बहुत फ़र्क है और उनका मतलब भी अलग-अलग है, है ना। यहाँ पे देखो छोटी ऊ की मात्रा लगी है और ये बन गया सु ना, सुना। क्या तुमने सुना है? हम सुना मतलब क्या है? सुनना, किसी चीज़ को सुनना। सुना, सुना मतलब बहुत सूना हो गया, कोई चला गया तो बहुत सूना हो गया हम बोलते हैं ना, तो अकेला हो जाना, सूना सूना, अकेलापन, खाली खालीपन। देन चुना, किसी को सेलेक्ट करना, हमने इसको चुना है। या चूना जो दीवार पर लगाते हैं, चूना। चुरा, ठीक है, मतलब किसी ने कुछ किसी का चुरा लिया, थेफ्ट हो गया, चोरी हो गया, उसको हम चुराना बोलते हैं, चुरा। चूरा, कोई पाउडर, किसी चीज़ का पाउडर, चूरा।
बुरा मतलब गलत, बैड, ठीक है। भूरा वो एक कलर का नाम है, ब्राउन को हम भूरा कलर बोलते हैं। देन पुरी, जैसे किसी जगह का नाम होता है पुरी, ठीक है, और ये पूरी जो हम खाते हैं पूरी, ठीक है। सो यही जो अक्षर हैं इनमें फ़र्क है ओ ओ की मात्रा और बड़ी ओ की मात्रा में, छोटी और बड़ी में। आगे क्या है, बोल बोल कर पढ़ो और लिखो। ये र व, ये यहाँ पर जो है र अक्षर में छोटी ऊ की मात्रा और बड़ी ऊ की मात्रा डालकर ये लिखा गया है। ये क्या है, रुई, जो हमारा कॉटन होता है, है ना, रुई, रुख, ये सब छोटी ऊ की मात्रा पड़ेगी यहाँ पे। रुपया, और यहाँ पे रूठना, रूखा, रूमाल, इन सब में बड़ी ऊ की मात्रा याद रखिए। र में हमेशा पीछे मात्रा लगती है, नीचे नहीं लगती, ठीक है। तो चलते हैं आगे लास्ट पेज पे। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ चित्र दिए हैं, इन चित्रों के नाम आपको यहाँ पे लिखने हैं, ठीक है। चित्रों को पहचानना है। ये क्या है, चूहिया, बूढ़ी, सुराही, तराजू, फूल, मूली, ठीक है। इस तरीके से आपको जो है इन शब्दों को यहाँ पर लिखना है। आगे क्या है, इसमें कलर करना है आपको, ठीक है। ये एक एक्टिविटी है, बस इतना ही है इस चैप्टर में, इस पार्ट पे इतना ही है। अब आगे जो है र की मात्रा का पार्ट है, जो कि हम करेंगे अपने अगले वीडियो में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, and do like, share and subscribe to my channel. Bye.